हाय, आप आ गए ना? जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था Sushant Singh Rajput के बारे में, तो उससे ही जुड़ा हुआ ये दूसरा वीडियो है, जो कि बातें मेरे जहन में चल रही हैं। अ, मैं इस बीच चाय <laughs> बना लाई हूँ क्योंकि थक गई थी बातें करते करते। <laughs> हम्म, उसको ठंडे होने में भी वक्त लगेगा। हाय गाइस, मैं हूँ Aashi Basra और आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel Delhite's Life in England since 1995। जी हाँ, कहिए कैसे हैं आप? तो बहरहाल thank you so much for coming back. और मैं जानती हूँ मेरी कोई इतनी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग नहीं है, फ़ैन क्यों होंगे भला मेरे, मेरा मतलब इतने सब्सक्राइबर भी नहीं है कि ये वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी या नहीं। चलिए कोई बात नहीं, मेरा मकसद सिर्फ अपनी सोच जाहिर करना है, बाकी जितने लोग भी देखेंगे, अम, और अगर रिलेट कर पाए उससे, और अगर उससे कुछ भी जानकारी आपको मिलती है या आपको कुछ भी लगता है कि, अ, मेरी बात से आप सहमत हो, अगर आपको लगता होगा तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद, अ, सक्सेसफुल रहेगा। मुझे अच्छा लगेगा कि मेरी बात आप सब तक पहुंची है, जो भी देख रहे हैं वीडियो। और अगर हो सके तो शेयर कीजिए, अ, क्योंकि, अ, कहते हैं ना कि अंधविश्वास फैलाना बहुत आसान है, लेकिन, अ, रोशनी को फॉलो करने वाले बहुत कम होते हैं। तो आपकी ज़िम्मेदारी सिर्फ इतनी बनती है कि आप अपनी सोच को, अ, शेयर करें, अगर आपको लगता है कि उसको शेयर करना लाज़मी है तो। हम्म, जो मैं आपसे बात करने जा रही हूँ उसे खुले जहन से सोचिएगा। और मेरा नज़रिया है, मैं ये अपने नज़रिए की बात कर रही हूँ। मेरी जो वीडियो बनाने का मकसद है ये उस विषय में है कि सुशांत सिंह की डेथ पर, सुशांत सिंह की मौत पर, अम, अब कई तरह की बातें हो रही हैं, कई तरह के विषयों पर चर्चाएं चल रही हैं, जिन पे मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगी क्योंकि मैं उनके बारे में जानती नहीं हूँ, उन, उन चीज़ों के बारे में नहीं जानती हूँ। अ, मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि मुझे बहुत दुख हुआ है और बहुत ज़्यादा दिल पर असर भी हुआ था। अ, बाकी वक्त के साथ हर ज़ख्म भर जाता है, लेकिन सवाल रहते हैं। तो, अ, जिस तरह से, अ, सब कोई, हर कोई लड़ रहा है सुशांत सिंह के लिए, सच्चाई ये है कि वो अब जा चुके हैं इस दुनिया से और वो वापस नहीं आएंगे, चाहे उन्हें न्याय मिले ना मिले। मतलब है कि जान चली गई है, जो ये ज़िंदगी है, जो इंसानी ज़िंदगी है वो चली गई है उनकी। और चाहे हम कुछ भी कर लें या जो भी इस मुहिम में लगे हुए हैं, चाहे वो कुछ भी कर लें, न्याय मिल भी जाए, तब भी वो जान वापस नहीं आएगी। तो जीते जी, किसी इंसान के जीते जी रहते उसकी मदद करें, जीते जी रहते हुए, अ, उस इंसान की तकलीफ़ समझें। ज़रूरी नहीं है कि हर बार किसी के जाने के बाद ही उसकी कदर महसूस करें, ठीक है।
तो मैं ये बात अब करने जा रही हूँ साइकिक्स के बारे में या उन लोगों के बारे में जो गैजेट्स, सो कॉल्ड गैजेट्स को यूज़ करके कह रहे हैं कि वो Sushant Singh Rajput की आत्मा के साथ संपर्क कर रहे हैं और सुशांत सिंह उनसे बात करके बता रहे हैं। तो मैं उस विषय में बात करना चाहूँगी। मैं इसलिए मजबूर हुई, जब मैंने ऐसी videos देखी तब मैं मजबूर हुई कि मुझे ये वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी है और अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना बहुत ज़रूरी है ताकि जो मैं कहना चाहती हूँ अपने दिल में ही ना सोचती रहूँ। मेरे माता पिता नहीं हैं, मैं अकेली हूँ, अपने दोनों बच्चों के साथ इस दुनिया में अकेली हूँ, मेरा कोई नहीं है सिवाय मेरे दो छोटे बच्चों के। तो ये बात क्यों बता रही हूँ मैं आपको, इस विषय में भी मैं अभी आऊँगी। जब मेरी आ, मेरे पिताजी को मैंने बहुत बहुत सालों पहले खो दिया था, लेकिन मेरी जो माताजी, मेरी मदर हैं, उनको मैंने दो साल पहले खोया। मुझे याद है मैं अपनी मदर को कहा करती थी या कि जब वो इस दुनिया से चली जाएंगी तो मुझसे वादा करें कि कोशिश करेंगी, अगर मरने के बाद कुछ है दुनिया दूसरी, अगर मरने के बाद भी आत्मा या कॉन्शियस, जो हमारा कॉन्शियस मन है, जो हमारा हमारी कॉन्शियसनेस है, हमारी जो आत्मा है, अगर वो जीवित रहती है, अगर कुछ है, अगर पॉसिबल है तो मुझे कोई संकेत ज़रूर देना। ये मैंने अपनी मदर को कहा था कि मुझे कोई साइन देना, मुझसे मुझसे कांटेक्ट करने की खुद कोशिश करना, अगर ये पॉसिबल हुआ तो। मेरी मदर को गुजरे हुए भी कुछ समय हो गया है अब, लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा कुछ नहीं हुआ कि मुझे ऐसा लगे कि मैं उन्हें सुन पा रही हूँ या वो मुझे कांटेक्ट कर पा रही हैं। और अगर कांटेक्ट करें करे भी इंसान उस तरफ से तो क्या फ़र्क पड़ता है। आत्मा वो शरीर छोड़ चुकी है जिससे आपके रिश्ते हैं, जिससे आपके रिश्ते थे, संबंध थे, जिनको आप अपने माता पिता बुलाते थे, वो शरीर इसी दुनिया में ख़त्म हो गए हैं और आत्मा का सफ़र आगे जारी है अगर है तो। तो फिर वो तो आत्मा का तो किसी से रिश्ता नहीं होता, आत्मा तो सर्वव्यापी हो जाती है अगर अगर हम माने अपने सनातन धर्म की तो फिर तो कोई रिश्ते सिर्फ शरीर से होते हैं, आत्मा का जो रिश्ता है वो सिर्फ परमात्मा से ही होता होगा। बहरहाल तो मैं बात कर रही हूँ साइकिक्स की, मैंने क्यों वीडियो बना रही हूँ ये, चाय का घूंट पी लेती हूँ एक मिनट। जब से सुशांत सिंह की ये दुर्घटना हुई है, ये बहुत बुरा हादसा हुआ है, तब से एक इंसानी नेचर होता है कि वो जानना चाहता है कि क्या हो रहा है, कैसा है। तो बहुत सारी videos आ रही हैं हर रोज़, उनमें से कुछ देखती हूँ, कुछ नहीं देख पाती हूँ। एक वीडियो जो कि क्योंकि मुझे पैरानॉर्मल, क्वांटम फिज़िक्स और is there life after death, इन चीज़ों में दिलचस्पी है, मुझे अच्छा लगता है इनके बारे में जानना, चीज़ों के बारे में। मैं जिनके बारे में बात कर रही हूँ वो सिर्फ मुझे जानने की इच्छा होती है कि इंसानी ज़िंदगी के सफ़र के बाद आगे क्या है। मैं क्या मानती हूँ या क्या नहीं मानती, ये अलग विषय है। फ़िलहाल मैं ये कह रही हूँ कि जब मैंने देखा कि कई videos ऐसी आई हैं सामने, I think उनमें एक इज अमेरिकन और इंग्लिश, I don't know, हिंदुस्तानी कई साइकिक्स भी हैं जो कि ये दावा कर रहे हैं कि वो कोशिश कर रहे हैं Sushant Singh Rajput की आत्मा से कनेक्ट करके ये जानने के लिए कि उनकी इस मौत के पीछे का रहस्य क्या है, आत्महत्या थी या मर्डर था। मैं ये नहीं कहूँगी कि मुझे हंसी आती है ऐसे प्रोग्राम्स देख के, मुझे कोफ्त होती है, मुझे गुस्सा आता है, मुझे परेशानी होती है कि कैसे कोई किसी की मौत पर, किसी का किसी की मौत का मजाक बनाया जाता है, क्यों इस तरह से बिज़नेस किए जाते हैं इंसान के जज्बातों से खेल कर। लेकिन मैं फिर से वही कहूँगी, इतनी ज़्यादा गलती उन लोगों की नहीं है जो मूर्ख बनाते हैं, गलती उन लोगों की है जो मूर्ख बनते हैं, जो अपनी सोच को किसी के पीछे लगा लेते हैं, अपने आप से सवाल नहीं करते, एनालाइज नहीं करते और किसी की बात पर भी यकीन कर लेते हैं। तो मैंने ये वीडियो देखा रिसेंटली, आते एक दो दिन पहले, मेरी किसी दोस्त से इस विषय पर बात हो रही थी Sushant Singh Rajput के बारे में और क्या हो रहा है आजकल दुनिया में, बड़ा नेगेटिव टाइम या कह लीजिए कि क्लेंजिंग में भी टाइम, हम कुछ नहीं जानते लेकिन कुछ ना कुछ तो है जो प्रकृति में हो रहा है जो अलग है, जिसको हम विटनेस कर रहे हैं। ये कुछ हो रहा है जिसको शायद एनलाइटन लोग ही समझ पाएँ, जो शायद हमारी समझ में अभी नहीं आ रहा है। लेकिन मैंने एक वीडियो देखा जिसमें कि एक साइकिक ये दावा कर रहा था कि उसने Sushant Singh Rajput से कनेक्ट किया और Sushant Singh Rajput की आवाज़ आ रही थी साफ क्लियर उसके वीडियो में, उसके गैजेट्स, जो कि वो इस बात का दावा करता है कि उसके गैजेट्स के थ्रू वो दूसरी दुनिया से संपर्क कर पाता है, दूसरी दुनिया की आत्माएं उसके गैजेट्स में आके बात कर पा रही हैं। ओके, सिर्फ इस वजह से मैं ये वीडियो बना रही हूँ। मुझे मजबूर, मेरा दिल ने मुझे कंपेल किया, मजबूर किया कि आह गॉड, मैं ये सब देखने के बाद भी चुप रहूँ तो इंसान नहीं हूँ। आपसे मैं अपनी सोच, अपनी बात शेयर कर रही हूँ, ठीक है। आप क्या सोचते हैं ये आपकी सोच है, लेकिन एक दोस्त होने के नाते, एक दोस्त, मित्र, एक ह्यूमन, एक तौर पर, एक इंसानी तौर पर हम जो भी हैं इस पृथ्वी पर रहने वाले वासी, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि एक दूसरे के साथ हम बात करके अपने विचारों को साझा कर सकें, अगर उस बात से सहमत होते हैं तो। तो मैंने जब ये वीडियो देखा तो मुझे बहुत बुरा लगा। पहली बात तो मुझे ये आ, समझ नहीं आया कि कैसे लोग विश्वास कर पा रहे हैं उस पर, क्योंकि मैंने जब उस वीडियो के नीचे कमेंट्स पढ़े तो लोग इतने इतने मासूमियत से यकीन कर रहे हैं कि वो सुशांत सिंह की ही आवाज़ है और सुशांत सिंह बता रहे हैं, बात कर रहे हैं उनसे। तो मैं ये कुछ बातें स्पष्ट कर देना चाहूँगी आप अब इस वीडियो में।
फिर आप मुझे बताना कि आप कितना सहमत हैं मेरे विचारों से, और प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं। तो जैसे इस वीडियो को शुरू करते ही मैंने आपको कहा कि मेरे माता पिता नहीं हैं, और जब मेरी माता इस दुनिया से गई थी, जब मेरी मदर इस दुनिया को छोड़ के गई थी, तो मैंने अपनी माँ को कहा था कि अगर वो जब इस दुनिया से जाएंगी तो मुझसे वो किसी तरह कनेक्ट करने की कोशिश करें। अगर इस दुनिया के परे भी कोई दुनिया है, कोई परालौकिक संसार है, कुछ ऐसा है, तो मुझसे कांटेक्ट करने की एक बार कोशिश ज़रूर कीजिएगा, मुझे बताइएगा। अगर उस अनजानी दुनिया से इस दुनिया में कनेक्ट करना इतना ही सरल होता कि इस सिंपल से गैजेट के थ्रू कोई बात कर पाए, तो क्या मेरे माता-पिता ये जानते हुए कि उनकी बेटी परदेश में अकेली है अपने दोनों बच्चों के साथ, क्या मुझसे कभी कनेक्ट करने की कोशिश ना करते? अगर इतना सरल होता तो मेरी मदर जो मुझसे इतना जुड़ी हुई थी, जिनसे मैं इतना प्यार करती, जो मुझसे इतना प्यार करती थी, क्या वो मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं करती हमेशा? क्या मुझसे वो बात नहीं करती? अगर इतना आसान होता तो। अगर मौत के बाद हमारे गुजरे हुए हमारे दिवंगत पूर्वज, हमारे माता-पिता, हमारे आ, कोई भी अपने जो कि दुनिया में नहीं रहे हैं, इस दुनिया से जा चुके हैं, तो क्या वो हमसे कनेक्ट करने की कोशिश ना करते? क्या क्या दूसरी दुनिया में जाने के बाद उनके पास इतनी शक्ति नहीं होती? उस दुनिया से आत्माओं का हम लोगों से कनेक्ट करना इतना आसान होता तो क्या उन्हें किसी बोर्ड की ज़रूरत पड़ती या किसी ऐसे गैजेट की ज़रूरत पड़ती जिसके थ्रू हम उनकी बात सुन सकते हैं? क्या ये संभव है? क्या ये आपका जहन मानने को तैयार होता है? अगर ऐसा कोई भी तरीका होता तो क्या हमारे पूर्वज जो कि इतने ज्ञानी थे, जिन्होंने चार वेदों की रचना करी, जिन्होंने हर तरह का सॉल्यूशन सनातन धर्म में बताया, तो क्या वो हमें ये गाइड ना करके चाहते कि मरने के बाद किस तरह से कनेक्ट करना है लोगों से, या आत्माएं किस गैजेट के थ्रू हमसे बातें करेंगी? क्या ये संभव है? क्या ये आपका जहन मानता है इस बात को? मेरी मदर एक बहुत स्पिरिचुअल लेडी थी, बहुत आध्यात्मिक थी। मेरा बचपन उनके मुंह से भगवत पुराण सुनते हुए गुजरा, भगवत पुराण की तरह तरह की कहानियाँ सुनते हुए गुजरा। हमारे जो जिसे कहते हैं आजकल के पढ़े लिखे लोग माइथोलॉजी, वो मिथ नहीं है। हमारे जो पूर्वजों ने जो लिखा, जो हमारे धर्म ग्रंथों में लिखा हुआ है, जो हमारे सनातन धर्म ने हमें सिखाया है, जो बताया है, वो मेटाफोरिकली भी हमें गाइड किया गया है। हर कहानी को आंख बंद करके मान लो, ये मेरी माँ ने मुझे नहीं सिखाया, बल्कि सवाल करना, हमारे सनातन धर्म ने हमें इजाज़त दी है कि आप खुलकर सवाल करें, आप सोच सकते हैं, आप सवाल कर सकते हैं कि क्या गलत है क्या सही। हमारे सनातन धर्म ने हमें हर तरह की शिक्षा देते हुए इस बात से भी अवगत कराया है कि सवाल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सवाल नहीं करेंगे तो आपको जवाब नहीं मिलेंगे। सनातन धर्म ने हमें अंधभक्त नहीं बनाया है, बल्कि हमें आंखें खोल कर देखने की शिक्षा दी है। ये लेट्स टॉक अबाउट फैक्ट्स, ठीक है।
जो मैंने वीडियो देखी उसमें वो जो कि साइकिक या कह लीजिए कि जो कनेक्ट कर रहा था अपने गैजेट से सुशांत सिंह की आत्मा को, और वो जो भी आवाज़ आ रही थी सुशांत सिंह की। पहली बात तो ये कि आप मुझे बताएं कि क्या वो आदमी इतना एनलाइटेंड है? क्या वो हमारे साधु संतों से, हमारे पूर्वजों से, ऋषि मुनियों से भी ज़्यादा एनलाइटेंड है कि, कि उसने ऐसे यंत्र की खोज कर ली है कि जिसके थ्रू आत्माएं संपर्क कर सकते हैं इंसान से? क्या ये बात संभव है? क्या आपका दिल मानता है? इनफैक्ट मैं जो कि इतनी गैजेट सेवी नहीं हूँ, तब भी मैं ये उसे देख के इतना तो जान ही पाई हूँ कि जो भी था वो वीडियो वो रैंडम था, उसकी आवाज़ें रैंडम थी, सुशांत सिंह की आवाज़ लग रही थी और हो भी सकती है सुशांत सिंह की आवाज़ हो, उसके किसी पुराने इंटरव्यूज़ में से तोड़ मरोड़ के उसमें से पीसेस निकाल कर कुछ भी हो सकता है। मैं उस बारे में नहीं, उसके क्या किया उसने क्या नहीं, मैं ये नहीं कहना चाहती क्योंकि वो कोई इम्पॉर्टेंट नहीं है। इम्पॉर्टेंट ये है कि मैं खुद प्रकृति के करीब हूँ और मानती हूँ आत्माओं के एग्जिस्ट, और ये भी मानती हूँ कि आत्माएं होती हैं, और मैं ये मानना चाहती हूँ कि मृत्यु के बाद जीवन है। मैं ये भी मानना चाहती हूँ कि एक हाई कॉन्शियस, जो हाई कॉन्शियसनेस है जो हमारा हाई लेवल पर वो जीवित रहता हो, इंसान शरीर छोड़ने के बाद भी कुछ हो, ये बात मैं उम्मीद करती हूँ, ये एक होप रखती हूँ। लेकिन जो इस आदमी ने किया उससे तो साफ ये जाहिर होता है कि सुशांत सिंह को उसने इतना ईजीली कनेक्ट कर लिया। लेकिन पहली बात तो ये, अगर उसने कनेक्ट कर लिया तो क्यों बात घुमा फिरा के यहाँ वहाँ की फालतू बातें करिए? क्यों अगर सुशांत सिंह राजपूत वाकई में कनेक्ट होता, पहली बात तो ये पॉसिबल नहीं है जो भी कुछ कर रहा है, और क्यों, लेकिन आ, ऐसा क्यों आ, कि सुशांत सिंह राजपूत कनेक्ट भी हुए और उसने बताया भी नहीं कि मुझे किसने मारा। अगर वाकई सुशांत सिंह राजपूत कनेक्ट हुए होते तो क्या वो चीख चीख के ये ना बताते सबसे पहले कि मुझे इसने मारा है और इसको सज़ा मिलनी चाहिए? लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वेरी कन्वीनियंटली उस बंदे ने बोला हाँ हाँ वो सुशांत सिंह राजपूत से कनेक्ट हुआ, ये उसकी आवाज़ है, उसने कहा मेरे दोस्तों ने ऐसे मारा, ऐसी आवाज़ आ रही है कट पीट के। सच नॉनसेंस। मुझे तो ये सोच के पर दुख होता है कि लोग यकीन कर रहे हैं उस बात पे। अगर कोई इंसान इतना एनलाइटेंड है तो उसको गैजेट्स की क्या ज़रूरत है? आ, क्या आप अपनी रूह से दूसरी रूह से कनेक्ट नहीं हो सकते? क्यों नहीं हो सकते? टेलीपैथी और माइंड पावर और ह्यूमन सोल की जो पावर है, मैं उस पर यकीन करती हूँ। लेकिन जो मैंने ये वीडियो देखा वो बहुत ही हास्यास्पद और बहुत ही बेवकूफ़ बनाने वाला है। जो कि इनोसेंट लोग हैं वो तो बिल्कुल ही बेवकूफ़ बन जाएंगे। आप अपने खुद का दिमाग लगाइए और सोचिए कि कैसा ऐसा कोई हो सकता है कि एक शरीर छोड़ के गया हुआ इंसान आकर किसी गैजेट के थ्रू कनेक्ट करके बातें करे और ये भी ना बताए कि उसको किसने मारा, अगर उसका मर्डर हुआ है तो। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो जनरल नॉलेज है, आप अपना दिमाग लगा के सोच लीजिए। लेकिन जो सबसे बड़ी फैक्ट की बात है, मैं आपसे वो सवाल करती हूँ।
कि वो जो साइकिक हैं, जो ये कह रहे हैं, जो पैरानॉर्मल तरीके से कनेक्ट करना चाहते हैं Sushant Singh Rajput की आत्मा से और जानना चाहते हैं कि उनको किसने मर्डर किया या सुसाइड था या सत्य क्या था। तो आप मुझे एक बात बताइए कि जिस तरह का अगर आपने वो वीडियो देखा है जिसमें सुशांत Sushant Singh की आत्मा आकर बात कर रही है उस इंसान से और कह रही है कि मैं जो भी आवाज़ सुनाई दे रही है आपको Sushant Singh की, आप मुझे एक बात बताइए, हम किस तरह बात करते हैं? मुंह से आपकी जीवा हिलती है, हमारी जीभ जो कि मांस की बनी हुई है, हमारी जीभ जब हिलती है, जब हमारे फेफड़े, जब हमारे लंग्स हवा देते हैं, हमारे मुंह हमारा एक ढंग से हिलता है तो वो आवाज़ आती है, ठीक है। जब इंसान शरीर छोड़कर जा चुका हो, आत्मा का कोई शरीर नहीं होता, आत्मा की कोई ज़ुबान नहीं होती। आत्मा टेलीपैथिकली बात कर सकती है, आपके सपनों में आकर बात कर सकती है, आपको एहसास करा सकती है, आपके आसपास अजी, एक अजीब सी अनोखी सी फीलिंग हो, सक, हो सकती है किसी की मौजूदगी की। लेकिन वो एक हवा, वो कोई अनदेखा, क्योंकि शरीर तो यहीं पर जल चुका है ना इस दुनिया में। शरीर जो कि जिसके पास ज़ुबान है, जिसमें से आवाज़ निकलती है, जो कि बोल सकता है, एक दिमाग जो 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 कि मांस का बना हुआ है, जो कि कनेक्ट करता है और आप बात करते हैं। मौत के बाद जब इंसान शरीर ही छोड़ के चला जाता है, तब भी उसको शरीर के तौर पर क्यों सोचा जा रहा है? सुशांत अब शरीर नहीं है, वो एक आत्मा है। तो वो कैसे किसी गैजेट के थ्रू, पहली बात तो उसको गैजेट की ज़रूरत क्यों पड़ेगी? आत्मा क्या इतनी सशक्त नहीं है कि वो डायरेक्ट बात करना चाहे तो कर सके? उसको एक मशीन की ज़रूरत पड़ रही है अपनी आवाज़ थ्रू करने के लिए। और आवाज़ कैसी? आवाज़ शरीर का हिस्सा है। जो बोल है हमारे, जो जो आवाज़ हम सुनते हैं वो शरीर से निकली हुई आवाज़ है, तब हम सुन पाते हैं। आत्मा के पास जीभ कब से आ गई? आत्मा के पास हार्ड मांस का बना हुआ शरीर नहीं होता, तो वो कैसे बात करेगी आत्मा? आत्मा क्या ज़ुबान हिला के बात कर सकती है? आप मुझे खुद बताएं, खुद सोचें। नहीं कर सकती। अगर हम, चलो मैं ये नहीं कह रही कि नहीं कर सकती, मैं ये कह रही हूँ कि ये पॉसिबल नहीं है कि बिना शरीर के आवाज़ आए। हवा की आवाज़ क्या होती है? बारिश की आवाज़ कैसी होती है? ये शब्द इंसान ने बनाए हैं, शब्द इंसान के निकलते हैं। तो जो ये दिखा रहे हैं ना कि Sushant Singh Rajput ने बोला, ये सब उसने कुछ तोड़ मरोड़ के कहीं से सुशांत की आवाज़ लेकर उसको स्लो स्पीड करके या हाई स्पीड करके उसको वीडियो बना दिया है मूर्ख बनाने के लिए, इमोशन से खेलने के लिए। और वरना आत्मा का शरीर नहीं होता, और जिसका शरीर नहीं होता वो आवाज़, उसकी आवाज़ ऐसे बोल नहीं निकल सकते।
बात नहीं कर पाएगा वो। अगर उसकी बात, आत्मा एक अलग दुनिया की चीज़ है, इस दुनिया से मरकर एक अलग दुनिया अगर होती भी है तो, तो वहाँ पे शरीर का काम नहीं है, वहाँ आत्मा फिर आत्मा से बात करेगी, रूह रूह से बात करेगी, और तरीके हो सकते हैं उसको फील करने के। लेकिन ज़ुबान से आके वो बोले ये सब अंग्रेज़ी में बात कर रही है ज़ुबान से और ऐसे ऐसे बोल रही है, ये बात सबसे बड़ी फेलियर तो यहीं पर है कि हम इतने मूर्ख कैसे हो सकते हैं कि ये बात माने कि एक आत्मा जीभ से बात, जीभ हिला के बात कर रही है, आत्मा अपने शरीर से बात, अपने शरीर की तरह बात कर रही है। जी नहीं, आत्मा के पास शरीर नहीं होता, पहला तो कॉन्सेप्ट ये समझिए। और आत्मा के पास जीभ नहीं होती, जीवा नहीं होती, टंग नहीं होती जो बात कर सके। और उसके और अगर उसने कनेक्ट करना हो आत्मा ने तो उसके और तरीके होते हैं। और दूसरी बात ये, अगर Sushant Singh Rajput ऐसे कनेक्ट हुआ होता, <laughs> मान भी लिया कि उसकी आत्मा की जीभ है और वो बात कर रहा है, तो उसने एक बार भी नहीं बताया कि उसका मर्डर किसने किया। और वो फालतू की बातें करते जा रहा है यहाँ वहाँ, सीधा पॉइंट से पूछता भाई सुशांत तुम्हें किसने मारा, और सुशांत ने जवाब भी नहीं दिया क्योंकि वो सुशांत की आत्मा नहीं है। तो प्लीज़ अपने आप को फूल ना बनाइए और ऐसे लोगों को बिल्कुल तूल ना दीजिए। Don't give them your time, they are time wasters. अगर आप अपनी आत्मा से कनेक्ट कर सकते हैं किसी की आत्मा से, वो पॉसिबल है। लेकिन अगर आप कहें कि कोई गैजेट्स के थ्रू आत्माएं आएंगी और आपसे बातें करेंगी, तो वो दिल को समझाने वाली बात है, बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। आत्मा के पास शरीर नहीं है कि वो आपसे आके बातें करे। और बाकी बहुत बड़ा विषय हो जाता है, उसके बारे में बात करूँगी तो बातें बहुत लंबी हो जाएंगी। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि मैंने अपना विचार रखा कि मुझे बहुत दुख हुआ Sushant Singh Rajput की मौत से, क्योंकि वो एक काफ़ी ब्राइट इंसान थे। लेकिन ये घटना हो गई है अब, जो भी किया जा रहा है एक न्याय दिलाने के तरीके से, तो वो जायज़ है। लेकिन अंधविश्वास में घुसकर ये कहना कि वो आकर इससे बात कर रहा है या उससे उसके गैजेट में आके बात कर रहा है टूटी फूटी लैंग्वेज में, तो बेवकूफ़ी बात है और अपमान है, बहुत ज़्यादा अपमान है उस दिवंगत आत्मा का। आ, तो प्लीज़ आप ऐसी बातों को इम्पोर्टेंस ना दीजिए। और ऐसे बुरे वक्त में जहाँ पे हर तरफ से बुरी खबरें सुनने को मिल रही हैं, कोशिश कीजिए आध्यात्मिक तौर पर अपने से जुड़े रहिए, खुद से जुड़े रहिए, अपने आसपास की जो भी आत्माएं आपको लगती है रेस्टलेस है उनसे जुड़े रहिए। अगर अपनी तरफ से कुछ भी कर सकते हैं अपने आसपास के माहौल को शांतिपूर्ण रखने के लिए तो ज़रूर कीजिए। बाकी इससे ज़्यादा हम कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर कुछ कर सकते हैं तो कीजिए, सिर्फ भ्रांतियाँ ना फैलाइए और किसी का अपमान ना कीजिए। इन सब बातों को तूल ना दीजिए जो कि बहुत ही अपमानजनक और बेवकूफ़ाना है। तो I will catch up with you with my next video. तब तक रखिए अपना ख्याल और एक दूजे का भी। टिल then, Jeeye aur jeene dein.